Hey guys, welcome to Logical Education, this is Raksha Raghuvanshi और ये लेक्चर है हमारा Anandam के बारे में। इसको इनॉग्रेट किया है हमारे union education minister Ramesh Pokhriyal Nishank ji ने। Anandam the centre for happiness, क्या है ये Anandam, कहाँ पर है, इसकी नीड्स क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है, मतलब क्यों ये किया गया है और क्या-क्या facilities प्रोवाइड होंगी इसमें, ये सब चीज़ें हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारे टॉपिक्स होंगे जो, जो हम इस लेक्चर में कवर करेंगे। सबसे पहले तो Anandam के बारे में जान लेते हैं। तो Anandam the centre for happiness, इसको इनॉग्रेट किया है union education minister Ramesh Pokhriyal Nishank ji ने। कहाँ पर किया है तो IIM Jammu में किया है। कहाँ पर? IIM Jammu. ये देखिए, ये है जम्मू, IIM Jammu, जो अभी आईआईएम है उसकी पिक्चर है ये, और ये प्रपोज्ड आईआईएम है, ये आगे फ्यूचर में बनेगा IIM Jammu. ठीक है, Anandam जो है वो क्यों किया गया है तो देखिए अभी हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है उसमें चेंज हुआ है 2020 में। पहले जो हमारी पॉलिसी थी उसमें कुछ चेंजेस किए गए और नई एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई, जिसका एम है to transform India's education system by 2021। India की एजुकेशन सिस्टम को ट्रांसफॉर्म करना है। ओके, अब जो हमारी पहले की एजुकेशन पॉलिसी थी जिसमें रट के पढ़ना, एक इस तरह की एजुकेशन जिसमें कुछ इंटरेस्ट नहीं आ रहा, ठीक है, तो उसको चेंज करके हम ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं अपनी एजुकेशन सिस्टम को कि एक तो स्टूडेंट जो है उसका पूरा का पूरा डेवलपमेंट हो, ऑलराउंड डेवलपमेंट हो, ठीक है, और प्लस इंटरेस्ट लेके वो पढ़ पाए, तो चीज़ों को ज़्यादा इंटरेस्टिंग और अपने लाइफ में वो उन चीज़ों को किस तरह से यूज़ कर सकता है, ये सब चीज़ें हमारे, अ, एजुकेशन पॉलिसीज़ में चेंज का मेन एम है, मोटिव है। ठीक है, अब ये जो Anandam है इसकी टैगलाइन क्या है, इस, इसी एजुकेशन पॉलिसी है उसी में एक स्टेप है हमारा, अ, Anandam, उसी के लिए एक स्टेप है। ठीक है, अब क्या facilities हैं इस आईआईएम में, ये देखिए Anandam में रेगुलर फिजिकल एक्सरसाइज कराई जाएंगी सेंटर पर, जिससे ये इंश्योर होगा कि जो स्टूडेंट हैं या जो टीचर्स हैं वो physical level पर फिट हैं। ठीक है, physical level पर वो फिट हैं, फिजिकली फिट हैं, ये चीज़ इंश्योर करेगा फिजिकल एक्सरसाइज कराना। प्रैक्टिसेस कराई जाएंगी, ब्रीथिंग एक्सरसाइज कराई जाएगी, लाइक pranayama कराया जाएगा। ये आप देख रहे हैं ये pranayama है, मतलब कि ब्रीथ को किस तरह से कंट्रोल करना है, ब्रीथिंग एक्सरसाइज कराई जाएंगी। ठीक है, अनुलोम विलोम, कपालभाति, ये। उसके बाद आप बात करते हैं mindfulness की, तो mindfulness कराया जाएगा, जैसे कि आपको इसमें होता है कंसंट्रेशन करना होता है किसी एक चीज़ पर, किसी भी चीज़ पर कर सकते हैं, लाइक आपकी बॉडी पर, आपके हैंड पर, आपके हैंड या आपकी फिंगर पर आप कंसंट्रेट कर रहे हैं, तो आप में उसमें जो भी एक्टिविटी हो रही है ना उसको फील करना है। तो ये होता है mindfulness, which help in enhancing vitality, being full of energy, जो कि आपको किस चीज़ में हेल्प करेगी, फुल ऑफ एनर्जी, पूरा एनर्जी से भरे हुए होंगे, ठीक है। इसके बाद meditation कराया जाएगा, कंसंट्रेशन होता है जिसमें, तो कंसंट्रेशन पावर बढ़ती है meditation से। प्लस contemplation कराया जाएगा, चिंतन मतलब सोचना, ठीक है। चिंतन क्या होता है, सोचना। जैसे इसका इस तरह से समझ सकते हैं आप कि आपका कोई एम है, आपने कोई एक एम बनाया, लाइक आपने प्रैक्टिस की म्यूज़िक की और काफ़ी टाइम से आप वन ईयर से प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो एक तरह से चिंतन कर रहे हैं आप, मनन कर रहे हैं, तो ये contemplation will also be encourage, तो ये किया जाएगा। चिंतन का एग्जाम्पल हमने लिया जिस तरह से, तो एक तरह से फ्यूचर का कोई गोल है उसको अचीव करने के लिए, उसके चिंतन के लिए सोच रहे हैं आप, ठीक है, पर चिंता नहीं कर रहे हैं, सोच रहे हैं, ओके। उसके बाद प्राइम एक्टिविटीज़ होंगी जिनको डिवाइड किया जाएगा इनटू फाइव ब्रॉड कैटेगरीज। ये डिवाइड की गई हैं फाइव ब्रॉड कैटेगरीज में। काउंसलिंग होगी इसमें, फिर all round wellness, elective course on happiness development, courses होंगे happiness डेवलपमेंट के ऊपर, रिसर्च और लीडरशिप एंड फैकल्टी डेवलपमेंट, ये सारी फाइव ब्रॉड कैटेगरीज में इसको डिवाइड किया गया है एक्टिविटीज़ को, ठीक है। अब बात करते हैं क्या नीड, क्या नीड है इसकी, क्यों ज़रूरत है। तो देखिए हमारे जो स्टूडेंट्स हैं और फैकल्टीज़ हैं, IIM की बात कर रहे हैं, IIM में जो स्टूडेंट्स और फैकल्टीज़ होते हैं tend to undergo stress due to deadlines. अब वैसे तो सभी स्टूडेंट्स काफ़ी स्ट्रेस में होते हैं, लेकिन यहाँ पे IIM में बिल्कुल इस तरह से रियल टाइम फीलिंग कराई जाती है कि जब आप मैनेजर बन जाएंगे तो आपके आपके साथ इस तरह का होगा, लाइक रात में अगर कोई प्रोजेक्ट आया आपके सामने और आपको दो घंटे में उसको करके देना है, तो सेम उसी तरह का डेडलाइंस यहाँ पे दी जाती हैं। तो काफ़ी स्ट्रेस में होते हैं स्टूडेंट्स और फैकल्टीज़ भी। कोर्स वर्क जो है उसका स्ट्रेस होता है, टीचिंग लोड होता है फैकल्टीज़ के लिए, and professional and personal life की प्रेशर होते हैं, तो काफ़ी प्रेशर में होता है, जिसका रिजल्ट क्या होता है, डिप्रेशन और एनजाइटी होती है, ठीक है, almost among the students as well as the teachers, ठीक है। तो दोनों में डिप्रेशन और एनजाइटी की प्रॉब्लम आती है इस वजह से सामने, ठीक है। तो ये जो सेंटर है वो हेल्प करेगा इनको स्टूडेंट्स और टीचर्स को in relaxing and de stressing themselves, वो अपने आप को रिलैक्स कर सकें और डी स्ट्रेस कर सकें। इन एक्सरसाइज से क्या होगा, जैसे कि ब्रीथिंग जो एक्सरसाइज है उससे आपको स्ट्रेस नहीं होता, ठीक है, रिलैक्स फील करते हैं। प्लस फिजिकल wellness भी इंपॉर्टेंट है आपके मेंटली स्टेबल होने के लिए, ठीक है, ओके। अब centre will help people overcome mental stress and help spread positivity, ठीक है। तो मेंटल स्ट्रेस कम होगा इन एक्सरसाइज से।
प्लस पॉजिटिविटी स्प्रेड होगी, जैसे meditation करते हैं तो उससे पॉजिटिव वाइब्स आते हैं, अपने अंदर पॉजिटिविटी होती है तो वो पॉजिटिविटी स्प्रेड होगी लोगों में, ठीक है। एनकरेज एंड प्रोपोगेट होलिस्टिक यानी कि ऑल राउंड डेवलपमेंट होगा, जिससे आपका physical development भी होगा प्लस मेंटल डेवलपमेंट भी होगा, तो ऑल राउंड डेवलपमेंट होगा फॉर ऑल। अब ऑल राउंड डेवलपमेंट होगा, इसका मतलब क्या है? All shall attain the state of Anand, सभी को आनंद की अनुभूति होगी, परम आनंद मिलेगा, मतलब happiness, सभी खुश होंगे। अब फिजिकली और मेंटली अगर खुश हैं तो सभी खुश रहेंगे, आनंद में रहेंगे, ठीक है। परम Anandam, ये आश्रम वाले Anandam की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे है happiness इसका मतलब। Okay, through conscious efforts. All for this lecture, thank you so much, thanks for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, प्लस अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कर दें। Thank you so much, thanks for watching.